उत्तरप्रदेश के जनपर बहराइच के फकरपुर थाना छेत के टेडवा उजार के मजरे कटाहरी पुर्वा निवासी सुरेश कुमार के पिता छोटे लाल की लंबी बिमारी के चलते आज हॉस्पिटल में मौध हो गई जिनका सु लेकर आज घर पहुंचे सुरेश के घर के निवासी जगदीश वा उनके अने परिवारिक लोग सु को घर में नहीं ले जाने दिया और 112 पर कॉल कर कॉरोना वारे से मौत की सूचना फैला दी चेतर में कॉरोना का खौफ फैल गया मौके पर पहुंची मेडिकल टीम ने स्थानी पुलिस को नार्मर बीमारी से मौत की रिपोर्ट बना कर दी तब जाकर चेतर में लोगों ने राहत की सांस ली सुरेश ने बताया कि पडोसी जगदीस वा उनके लड़के मनोज आद ने रातो रात घर की दिवार तोड़कर दरवाजा लगा कर घर पर कबज़ा करने की कोशिस कर रहे थे और खेत पर जबरजस्ती पहले ही कबज़ा कर लिया है जिसकी सूचना तहसील प्रिसासनवा फकर पुर्थाने पर दी गई है लेकिन आज तक कोई सुनवाई नहीं हुई है आज पिता की मौत पर भी अपनी आदत से बाज नहीं आएं घर का सामान इधर उधर फेक दिया और सव को घर में नहीं ले जाने दिया पुलिस के पहुँचने पर अंतिन संसकार की प्रक्रिया पूरी की गई एसो असो कुमार सिंग ने बताया कि विपच्चियों ने जमीनी विवाद को लेकर गलत सूचना अज जिला अधिकारी को दी थी मौके बर पहुँची जाज टीम ने नार्मल रिपोर्ट दी मामले की जाज करा रही है उचित कारवाई की जाएगी क्या समस्या हुए यहां समस्या जी हुए कि बाप हुआ बीमार है हमरे घरे रहा है वहां उनके मिर्थ खोई के लगे के आया रहिए है अबर फोन में रहा हुए तो पुरे सब्सक्राइब करोना है तो भाईया करोना जाँ चोई गहा है करोना नाय निक रहा है और मटी नाय दिया दे रहा है अतनी अबर समस्या घर के सब कबजा कहां चले जई कोई नाय आगे बीचे घर कबजा के अधर नेरे फोरे है खिर की फोरे है खटिया चोड़े नहां अधर और अधर रहा है और इधर खिर के पौरे है अखन भारत नियूज के लिए जुनायत अहमद अंसारी के साथ जमील अहमद की रिपोर्ट पहराई